हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आपका स्वागत है। आज UPSEE की कह सकते हैं कि काउंसलिंग की फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आ चुका है। तो अब दोस्त कह सकते हैं कि जिनको सीट मिला होगा कह सकते हैं और उनको पसंद नहीं होगा, वो सोचते होंगे कि फ्लोट करा लें, और जिनको पसंद आ गया वो फ्रीज करा के एडमिशन कराएंगे। लेकिन जिन दोस्तों को कोई भी कॉलेज नहीं मिला है कह सकते हैं कि, और या तो उन्होंने कभी अभी तक फर्स्ट राउंड में कोई रजिस्ट्रेशन नहीं कराया था, वो सोच रहे थे कि सेकेंड राउंड जैसे ही शुरू होगा मैं सेकेंड राउंड में काउंसलिंग कराऊंगा। तो कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊंगा कि जिनको कॉलेज पसंद नहीं है वो कैसे अपने कॉलेज को चेक चेंज कर सकते हैं, जो आपने कह सकते हैं चॉइस फिलिंग किया था उसमें कैसे आप सुधार कर सकते हैं, इसी के बारे में विस्तार से इस वीडियो में बात करूँगा। और मैं से, मैं आपको वो पेज भी दिखा दूँगा कि कहाँ पर वो लिखा है कि जिसके माध्यम से आप अपने जो चॉइस फिलिंग किया था आपने उसको भी चेंज करके दोबारा अपने तरह से अपने हिसाब से कॉलेज को भर सकते हैं। जैसे अभी कई दोस्तों ने फ़ोन किया था कि सर मेरे को कह सकते हैं कि मेरे माध्यम से गलती नहीं हो, लेकिन दुकानदार के माध्यम से गलती हो गई, लेकिन वो गलती तो आप ही की होगी। तो चलिए कोई बात नहीं, उसको एक किनारे रखिए। लेकिन अब इसके बाद, इस वीडियो के बाद आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा कि कौन से ऐसे दोस्त होंगे, कौन से ऐसे कह सकते हैं, चाहे वो बॉय हो चाहे गर्ल हो, सभी लोग हमारे लिए दोस्त ही है, फ्रेंड है कह सकते हैं कि दो जो सेकेंड राउंड में काउंसलिंग कराएंगे। तो सबसे पहले मैं ये बात करूँगा। देखिए यहाँ पर लिखा है अहर्य अभ्यर्थी के चार समूह होंगे, कौन कौन से होंगे चलिए हम बात करेंगे और पूरी डिटेल के साथ शुरू करेंगे। देखिए पहला जो पॉइंट है, ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पहले पंजीकरण नहीं कराया है वह अभ्यर्थी पंजीकरण शुल्क एक हज़ार रुपया जमा कर पंजीकरण करा सकते हैं। अब इस पॉइंट में कौन से लोग होंगे, इस पॉइंट में वो लोग होंगे जिनकी रैंक बहुत अधिक होगी, समझ सकते हैं, जो बस इंतजार कर रहे थे कि सर मैं सिर्फ सेकंड राउंड में ही काउंसलिंग कराऊँ, फर्स्ट में नहीं जाऊंगा क्योंकि फर्स्ट में बहुत भीड़ होती है। तो वो लोग सिर्फ एक हज़ार रुपया जमा करेंगे और सारे वही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे, मैसेज आएगा, कॉलेज को चॉइस करेंगे, अपने हिसाब से भरेंगे, उसके बाद उनको कॉलेज अलॉट होगा। और जैसे आज आपका चार तारीख को सीट अलॉटमेंट का फर्स्ट का रिजल्ट है, उसी तरह से आपके पंद्रह को आएगा दोबारा। और आपके सेकेंड राउंड की काउंसलिंग कब से है, तो आठ जुलाई से होगी, अब भूल मत जाइएगा ये डेट, ठीक है, सेकेंड राउंड वाले ध्यान रखिए। तो पहला हो गया कि नए जो रजिस्ट्रेशन होंगे वो होंगे। दूसरा पॉइंट होगा ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पंजीकरण कराया था लेकिन पंजीकरण शुल्क का भुगतान नहीं किया गया, उन अभ्यर्थी को पंजीकरण शुल्क का भुगतान करना होगा। अब वही चीज़ हो गया, लेकिन जैसे मान लीजिए क्या हो गया कि कुछ लोग होंगे फर्स्ट राउंड में उन्होंने काउंसलिंग कराया, कह सकते हैं रजिस्ट्रेशन कराया, आधे पे ही रुक गया, कह सकते हैं साइटें नहीं चल रही थी, आप समझ सकते हैं कि कितना दिक्कत हुआ आपकी बार कि मैसेज छब्बीस को कराया, आया तीन तारीख को, दो तारीख को आया, इस तरह समझ सकते हैं कि इतने लोग परेशान हुए, बहत्तर घंटा, छत्तीस घंटा, अड़तालीस घंटा भी लग गया। तो ऐसे दोस्त होंगे जिन्होंने कह सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन कराया लेकिन पैसे का भुगतान नहीं, पेमेंट एक हज़ार नहीं कराया, वो लोग अब की सेकेंड राउंड में पैसे का भुगतान करके दोबारा काउंसलिंग करा के सारे प्रक्रिया कर सकते हैं। चलिए ठीक है।
और तीसरे कौन से लोग होंगे? ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पंजीकरण फीस जमा किया तथा प्रथम राउंड में कोई विकल्प। अब कुछ ऐसे दोस्त होंगे जो आधे अधूरे फंसे होंगे, उनका मैसेज ही नहीं है, छब्बीस को कराया, मैसेज आया, पता चला तीन तारीख को। अब तीन तो कह सकते हैं कि लास्ट था, अगर कह सकते हैं चॉइस करने के लिए लास्ट चार तारीख था नौ बजे तक, तो समझ सकते हैं उन्होंने कुछ नहीं करा। चलो उन्होंने कहा कि अब करेंगे, हो सकता है मैं मैसेज ना आया या हो ना पूरा ना हो पाए, तो उन्होंने कहा कि चलिए मैं सारे काम सेकेंड राउंड में करा, लेकिन उन्होंने पैसे का पेमेंट कर दिया। तो ऐसे दोस्त सेकेंड राउंड में वो पैसे उनको नहीं देने पड़ेंगे, लेकिन वो काउंसलिंग करा सकते हैं। तो ये हो गया हमारे तीन तरह के लोग, एक नए लोग और एक लोग जो कह सकते हैं कि पैसा ही नहीं पेमेंट किए तो वो दोबारा पैसा पेमेंट करेंगे, और ऐसे दोस्त जो पेमेंट कर चुके थे लेकिन उन्होंने आगे कोई प्रक्रिया भाग नहीं लिया, तो ये सब लोग नए सिरे से काउंसलिंग करेंगे। काउंसलिंग मतलब रजिस्ट्रेशन ही करेंगे, समझिएगा। चलिए अब आते हैं कुछ ऐसे चीज़ के बारे में मैं बात करूंगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके सभी के बारे में जानना चाहिए कि देखिए यहाँ पे देखिए ग्रुप थ्री फ्लोट अभ्यर्थी। अब जिन दोस्तों को फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिल चुका है लेकिन उनको पसंद नहीं है, यार हमको नहीं पसंद है, हमको गोरखपुर चाहिए था, लखनऊ चाहिए था और मिल गया दूसरी जगह, या नज़दीक था हमको, या प्राइवेट मिल गया, ऐसे बहुत समस्याएँ कह सकते हैं कि सुबह से ही कह सकते हैं पाँच ही बजे से फ़ोन आते रहते हैं और लगभग एक बजे दो बजे रात तक फ़ोन आते हैं। लेकिन मैं कह सकता हूँ कि हमेशा उठाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन इतने काम हैं, फ़ोन पर जवाब दिया जाए कि कमेंट में दिया जाए कि WhatsApp पे दिया जाए, कोई बात नहीं, धीरे धीरे सब हो जाएगा, मैनेज हो जाएगा। चलिए ठीक है, आप लोग बने रहिए इसी तरह से। चलिए इसमें क्या लिखा है, दो ही पॉइंट लिखा है, लेकिन दो पॉइंट अगर आप समझ लेंगे तो आपके सारे समस्याओं का यहीं पे निराकरण हो जाएगा। बाद में आपको ना तो कमेंट करने पड़ेंगे, ना तो फ़ोन करने पड़ेंगे, ना कुछ करने पड़ेंगे। चलिए कौन कौन से दो पॉइंट है। पहला पॉइंट है वह अभ्यर्थी जिन्होंने पिछले चरण में स्वीकृति फीस जमा कर दी परंतु सीट फ्रीज नहीं की। समझिए, जैसे आप समझ सकते हैं काउंसलिंग फीस, देखिए रजिस्ट्रेशन फीस अलग होता है। रजिस्ट्रेशन फीस का मतलब एक हज़ार रुपये, वो चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे जनरल हो। उसी तरह से जो काउंसलिंग फीस होता है समझ सकते हैं वो कास्ट के हिसाब से लगता है। अगर आप ओबीसी और जनरल हैं तो बीस हज़ार रुपये, एस सी एस टी हैं तो आपको बारह हज़ार रुपये देना होगा, चाहे बॉय हो चाहे गर्ल हो, सभी के लिए मैं बात कर रहा हूँ। तो वो लोग अगर कह सकते हैं कि पहले राउंड में अगर उन्होंने फ्लोट कह सकते हैं कि फ्रीज नहीं किया, जो दोस्त कह सकते हैं कि फ्रीज नहीं किया, इसका मतलब क्या हो गया, वो फ्लोट में हो गया, चाहे वो करे या ना करे। अगर वो फ्रीज नहीं किए तो वो ऑटोमेटिक फ्लोट हो जाएगा, आपको कुछ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझिएगा, ठीक है। तो वो कह सकते हैं कि सेकंड राउंड में आ जाएंगे ऑटोमेटिक। दूसरा पॉइंट है कि ऐसे अभ्यर्थियों को विकल्पों में संशोधन करने की अनुमति दी जाएगी, उनकी पिछले आवंटित सीट बरकरार रखी जाएगी, उन्हें सीट अपग्रेड के लिए पात्र माना जाएगा। यदि अभ्यर्थी विकल्पों में कोई बदलाव नहीं करता है तो चरण फर्स्ट या जो आपको पहले स्टेप में मिला था, चरण फर्स्ट के विकल्पों को चरण सेकंड के लिए अंतिम माना जाएगा। मैं पूरी चीज़ के बारे में बस आपको समझा देता हूँ। कहने का मतलब ये चीज़ है कि जिन दोस्तों को फर्स्ट राउंड में जो सीट मिला था उनको वो पसंद नहीं है, वो बदलना चाहते हैं, चाहे कोई भी कारण हो, चाहे उनको प्राइवेट कॉलेज मिल गया या बहुत दूर मिल गया या ब्रांच सही नहीं मिला, ऐसे कोई भी समस्या है तो वो जाके चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए आपने फ्लोट कराया, कह सकते हैं फर्स्ट राउंड से सेकेंड राउंड में आया, फ्लोट कराया, लेकिन आपने जब कह सकते हैं कि दोबारा आपको चॉइस करने का मौका मिला, आपने उसमें कोई परिवर्तन ही नहीं किया, जो पहले से था और जो आपने पहले कह सकते हैं कि चॉइस किया था दस कॉलेज, उसी तरह से दस ही पड़ा हुआ है, तो दोबारा आपको वही कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा। लेकिन आप अगर कह सकते हैं कि दोबारा कुछ कॉलेज चेंज करके आगे पीछे जो आप चाहते हैं, किसी भी गलती के कारण, किसी की गलती, चाहे आपकी गलती हो चाहे दुकानदार की गलती हो, मैं आप ही की गलती मानता हूँ, इस तरह समझ सकते हैं, ठीक है। तो आप चेंज कर सकते हैं और अपने हिसाब से कॉलेज को दोबारा भर सकते हैं। और आपको जैसे ही पंद्रह तारीख को रिजल्ट आएगा, जैसे आज चार को आया उसी तरह से पंद्रह को आएगा, आपको जिस हिसाब से आपने चूज़ किया होगा उसी तरह से आपको कॉलेज मिल जाएगा। तो ये थी आज की सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ कि आपको कैसे जिन दोस्तों को परेशान ना हो, क्योंकि सुबह से इसी के बारे में फ़ोन आ रहा था, सर हमको ये कॉलेज मिलेगा। जैसे चार बजे आपका कह सकते हैं कि खुलना शुरू हुआ चार बजे से पहले से ही फ़ोन कर रहे थे कि सर अगर हमको कॉलेज नहीं पसंद आए तो मैं क्या करूँगा, और ये नहीं होगा तो मैं क्या करूँगा, इसको छोड़ के इसको कर लूँगा। तो ऐसी समस्याओं के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, तो आप लोग परेशान ना होइए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास, एक एक दोस्तों के पास शेयर करिए, जिससे कह सकते हैं कि सभी दोस्तों, आप कह सकते हैं इसे कह कई दोस्त एक तरह से ना होता है कि अपसेट हो गए होंगे, माइंड अपसेट हो गए, सर यार हमारा तो ये मिल गया। अभी एक दोस्त ने फ़ोन किया था, सर हमारे पापा ने कहा कि गवर्नमेंट ही चाहिए चाहे जो भी मिले, तो समझ लीजिए उनके लिए ये फ़ायदा वीडियो है। लेकिन हाँ, रैंक अगर आपका अच्छा रहेगा तभी मिल पाएगा, नहीं दोबारा उससे हो सकता है कि ख़राब भी मिल जाए, तो समझिए। लेकिन हाँ, अगर ये भी चीज़ समझिए, जब तक आपको नया नहीं मिलेगा तब तक पुराना वाला सीट आपका रिजर्व रहेगा, वो आपको कोई ले नहीं सकता। जैसे आपको नया मिलेगा फिर दोबारा जो मिला रहेगा फर्स्ट राउंड में वो आपका ऑटोमेटिक दूसरे को दे दिया जाएगा। तो ये थी हमारी सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। इसी तरह से आप डेली KLD CLASSE में बने, KLD CLASSE में बने, आप सभी दोस्तों को KLD CLASSES।